प्यार्वेज़ों नमस्कार नमेरिकल लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज का हमाँ टॉपिक है इसिंग टॉर्म साफ फानाइट डिफ्रेंस के का यूज करके हम इसिंग टॉर्म को कैसे फाइंट करेंगे इस लेक्चर में सेखने हैं बहुत जो इंजिनिंग इस्टॉइंट्स होते हैं इसलिए निमेरिकल टैक्निक वर्ड सी उजगिया जाता है तो इस टॉपिक से बहुत क्विस्ट्उनस आप से पूछा जाता है आपके कम इसको कैसे समझेंगे स्मार्ट तरीके से उसको करने का हम प्रास करने में आदे इस देखे जनरली दो दरह के missing terms आपसे पूझे जाते हैं one missing terms या two missing तो पहले हम आज discuss करेंगे one missing terms को कैसे find करना है और फिर आने वाले continue lectures में second missing find out करते हैं तो सबसे पहले हमको data की जरुत होगी है तो जो data दिया रहता है आपके पास argument और entry इसमें क्या होता है entry में जैसे one missing term की बात करेंगे तो जे entry होगा उसमें से कोई ने कोई एक term को miss कर दिया जाएगा और उसी की values आपको find करनी है इसे for example अगर हम समझें basic formula की concept में समझना start करें student तो देखे पहले हमको यहाँ पी लिखना है इस दो one missing term के लिए हमको इस total lecture में काम करना है one missing term ठीक है और one missing term में पहला हमारा जैसे आता है हम लिखते है कि argument argument का मतलब हुआ जो x होता है उसको argument कहा जाता है दूसरा मारा आता है entry entry y is equal to होता है तो y is equal to f of x हो जाता है अगर हम इसको start करें तो यहाँ से आता है इस देख 1, x2, x3, x4, order करके function तक जाएंगे इसके cross bonding function हम लिखेंगे तो f of x1 हो जाएगा इसके f of x2 हो जाएगा और मान लिजे इस x3 के corresponding function values है वो miss कर दिया f of x4, फिर dot dot करके चले गाए तो f of x ठीक है यह that is the value है अब के इस part के अब साही से यह बनाएगा लाएग तो यह हमारे पास basic fundamental है तो x3 जो है argument उसके corresponding जो entry थी उसको miss कर दिया गया और उसी को आपको find out करना find out के लिए one missing terms के लिए work करना तो what is the basic concept अब formula को हमको लिखना है के what is the basic formula क्या होगा बहुत आसान सा concept है यतनी is number of argument जैसे n यहां पे n लिखेंगे n is equal to हो जाएगा और this is the total number of argument n is equal to total number of argument n क्या होगा हमारा total number of argument इस point को याद रखेंगे total number n क्या हमारे पास argument मतलब x1, x2, x3, x4, up to xn तो n जो है total number of arguments है यहां से लेकर के यहां तक तक तो for for one missing term, missing term, put करते हैं delta power n minus 1 f of n is equal to 0 delta power n minus 1 f of x equal to 0 यह formula है इसी को आपको remember नम्बर रखेंगे हैं one missing terms होगा तो delta power जो जो फारवर्ड है यह यह forward difference table होता है finite difference भी कहाज़ा है तो आप इसको delta power n minus 1 fx equal to 0 याद रखना है जब one missing terms होगा तो n में से one को minus करना है fx के साथ जो भी values आएगी उसको आप equal to 0 करते हैं तो यह ध्यान रखना है इसी से हमको decide होगा number of tables कितने हमको बनाने हैं यह आपका one missing term का concept है दूसरा तरीका यह भी है कि जब number of entries हो उसके वरावर equals put कर सकते हो अगर मालीजे number of entry entry पे focus करें entry पे जाएंगे तो थोड़ा भी confusion हो जाएगा इसलिए a की concept को याद रखें यहाँ पे हमको याद रखना है n की value क्या है total number of arguments है n क्या है total number of arguments है जब one missing term की बात होगी पेटा हम क्या करेंगे delta power n minus 1 fx equal to क्या करेंगे 0 put करके calculate करेंगे और table को बनाएंगे और उस table में जो last जो 5 entry है तो delta power argument 5 है तो delta power 4 तक table बनेगा और delta power 4 के जो last में जो terms आएगा उसको equal to 0 put करके calculate करेंगे यह main important है यह आपको कहां से मिलने वाला है यह table से जो forward difference table हम बनाएंगे इसी से यह कैसे मिलेगा forward difference table difference table यह forward difference table से हमको find out हो जाएगा तो आई इस पर example करते हैं जिससे कि आपको ज्यादा concept clear होगा देख यहां लिखा है find estimate missing terms of the following data गैपिंग करके बनाएगा जो missing term का data होगा उसको हम माल लेंगे ए माल लेंगे इसके लिए tables की जरुवत होती है table बहुत ध्यान से क्योंकि subtraction division minus करना बहुत ध्यान से करना रहता है यहां पर हम x के लिए table बनाएंगे और फिर यहां पर y के लिए y equal to f of x है तो आप f of x भी लिख सकते हो symbol अलग-अलग हो सकते है that is the zero ठीक है फिर one फिर क्या आपके पास है two है फिर three and four है तो three फोड़ा space लेके आपको बनाना है simply जो workouts होगा उसके corresponding में जो entry हमारे पास है यहां पर one है यहां पर आपका three है इसके corresponding अब आपका क्या हो गया नाइन है और यहां पर आपके बाद data miss है तो इसको में लिखेंगे a और फिर यहां पर 80 यह आपके पास जो tables का concept हो गया इस एक important table आपको सही से बनाना है basic fundamental यहीं है table बनाने का जो main concept है यहीं से बनने वाद तो बहुत ध्यान से tables में missing नहीं करनी आपको पॉइंट्स को वर्क आउट्स में लेके चलना है अब अच्छे से बनाईएगा table आप scale है आपके पास scale से इसको ड्रॉ कर सकते हो और आपको कहां तक जाना है forward difference table हम जनली जानते हैं कि 5 इंट्री है तो 4 तक जाएंगे मतलब यहां पर डेल्टा f of x हो जाएगा फिर डेल्टा square f of x होगा फिर डेल्टा q f of x हो जाएगा डेल्टा पावर 4 f of x और फिर next is the डेल्टा पावर 5 यह number of entries आपके पास मिल जाएंगे जिस पर के हमको अब वर्क करना है बहुत ध्यान से वेटा तो वैलूस है अब forward difference table में जो हमारा work out होता है उसको समझना है कि forward difference table में हम करते कि पॉइंट को समझना बहुत हो रही है कि इस forward difference table जो है वैलूस को कैसे put out करेंगे find out कैसे ठीक है तो teachers हम find out करते है जो values missing होगी उसमें हमको क्या करना है यह missing values है इसी को हमने यह माना हुआ है forward difference table में teacher से value को उपर minus करते हैं मतलब simply यहां से इस वाले इसकी बात अगर हम करें तो हमारे पास क्या मिलेगा यहां से 3-1 तो क्या मिल जाएगा तू मिलेगा तो यहां पर हम इंट्री जो हमारी होगी क्या होगी तू के इंट्री होगी नाइन माइनस थी करेंगे यहां से इसमें से माइनस करेंगे इसको फाइंट करने का तरीका है अमेशा आपको फोकस रखना है नीचे से वैलू को ऊपर माइनस करना है इस पॉइंट आउट को रियाद रखना है सब्सक्तर जाए होगी को सब्सक्रालों कितना हो पर अभूद एसमें से ध्यान रखना है माइनस वाला कंसेप भोग को द 지nd आएधा है अप इस वाले के हांग है बहूद nimmtlection फिक पहले हम देखेंगे माइनस करेंगे तो क्या होग साइन change हो जाएगा, यहां रखेगा, 81-9 जैसे यहां पर मैं अलग कर लेता हूँ रफ पर कर लिजेगा 18-A, minus फिर A-9, देखें जैसे इस bracket को करेंगे तो minus 2A हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, आड हो जाएगे इसमें से इसको minus करेंगे तो A, इस वाले में से इसको minus करना है, तो simply क्या हो जाएगा, A-9 हो जाएगा, यहां पर 15- something, अब फिर से इसमें इसको minus करना है, 90- जैसे करेंगे तो minus वाला उसका sign plus में हो जाएगा, तो simply 90 plus 15 हो जाएगा, 19 plus 15, what we get? 19 plus 15, 105 तो 105 हो जाएगा, और यह जो इसमें minus करेंगे, तो यह minus होगा, माइनस 3 यह आजाएगा, क्या आगा आगा आपका, simple, बज्माएगे बात, 105 minus 3 यह आगा, and others, अब next, जो हमारे पास last बच जाएगा, यहाँ पर, इसमें से इसको minus करेंगे, तो देखे, यह से minus करेंगे, प्लस जाएगा, तो 105 plus 19 कितना हो जाएगा, 124, और यहाँ से minus करेंगे, तो minus 4A, अब आगे कुछ है नहीं, तो last वाले की जरुवत हमको यहाँ पर नहीं पड़ी, मतलब जो last वाला column बने 5 तक बनाया था, क्योंकि entry हमारे पास 5 है, तो 4 तक ही बनता है, यह आपको यहाँ से समझ में आ जाना चाहिए बात, अब देखिए, जो point out है questions का, n है, n क्या हमने लिखा, total number of arguments, जो उपर हमने n के बारे में सुचना दी, कि total number of क्या है, arguments, तो argument हमारे पास कितने है, इस argument को देखना है, argument हमारा मतलब x वाली जो values होती है, इस वी को हम argument कहते है, यह arguments है, एक, दो, तीन, चार, पांच, तो 5 arguments है, मतलब total number of arguments जो हमारे पास कितने है, 5 है, ठीक है, यह 5 हो गए, अब आपको statement, for, we know that, for 1 missing term, missing term, ठीक है, we know that is delta power n-1, f of x equal to 0, ठीक है, तो n, n हमारे पास कितना है, 5 है, मतलब delta power, simple, 5 minus 1, f of x, 0, so, delta power 4, f of x, ठीक है, यह delta power है, यहाँ, इसके लिए y भी लिख सकते हैं, यूज कर सकते हैं, simply, जो values है, यह आपका, इसको, अगर y के term में लिखना है, तो, delta power 4, y, जाएगा, y equal to 0, तो, y equal to f of x है, यह भी symbol हो सकता है, यह भी use कर सकता है, तो, last में, जो values हमको मिली है, वो क्या मिली है, यह मिली है, 124 minus 4a, यहाँ पर simply put करना है, 124 minus 4a, equal to 0, तो, now we get 4a equal to 124, ठीक है, simply, यह find out कर लिजी, a equal to क्या हो जाएगा, 124 divided by something, 124 divided by 4, so, now we get a equal to, so, बेटा, यह रहा आपका तरीका, that is the missing term को find करने, one missing term, समकर हमको find करना है, तो, कैसे find out हो जाएगा, a equal to 3, इसी तरह से, concept को use करके, और find out कर लोगे, ठीक है, एक questions मैं आपके लिए दे रहा हूँ, आप इसको मुझे comment box में answer बताएगा, simply, basic concept क्या है, उस point को आपको हमेशा remember, for example, मैं लेगा एक्स और यहाँ पर लिख दिया, यहाँ से entry आपके चले जाएगा, one, two, three, four, इसके corresponding values हमें यहाँ पर दी, यहाँ मिस कर दिया, 10, 10, 20, तो आपको estimate, frequencies, जो missing terms है, वो हम मुझे को बताना है, comment box में answer आप मुझे बताएगे, यह जो missing terms है, वो कैसे है, वीडियो helpful हो, तो आप अपने दोस्तों में जरूर सेयर करिए, basic fundamental क्या है, एक बार और फिर से आपको revise करता हूँ, student, बहुत ध्यान से समझे, जितने भी number आप missing terms होंगे, पहले आपको arguments और entry दिया होगी, तो argument और entry दिया रहता है, entry में कोई एक value आपको miss कर दी जाएगी, प्याकि जाएगी एक value, बात करने, value की होगी, आपर आप arguments की बात है, तो for one missing terms में, simple delta power n minus 0, what is a delta, delta is a representative of forward difference table जैसे हम बनाते हैं, forward difference tables को के थूँ हम इसको find out करेंगे, forward difference table का यूज करके, इसको हम find करने का प्रियास करने वाले हैं, अब इसी को हमको जब कोई data दिया रहेगा, तो उसको हम क्या करेंगे, tables को prepare करेंगे, table हमको prepare करने आना चाहिए, simple, तो यह जैसे for example है, यह रहाँ आपके पास total point out का conclusion, यह questions है, forward difference tables में हमेशा, जो next value है, उससे minus previous values को करते हैं, जैसे पहले वाले में निकाल लाए थे, तो 3 minus 1 किया, 3 minus, फिर उसके बाद 9 minus 3, फिर A minus, 81 minus 3, तो हमेशा आपको कहां से जाना है, below से जाना है, next values minus previous values, इस point को ध्यान रखना है, और जितने number आप tables बन जाएंगे, उसके according सापको काम कर ले, ठीक है, अब formula जो कहता है, कि one missing terms के लिए, हमको क्या यूज करना है, delta power n minus 1, f of x equal to 0, उस particular columns में, जब हम बनेंगे, delta जो भी terms हमारे पास है, तो उस column की जो values आएगे, उसको equal to 0, पुट कर लेंगे, और simplify करेंगे, then we get the missing term, ठीक है, ये एक logical concept है, इसको आप try करिएगा, जो आपको homework questions दिया है, और ये अगर आपके लिए helpful हो जाएगा, आप answer बताएगे, मैं समझ जाओंगा, अपने questions को properly समझा है, और अच्छे से करा है, फिर भी कोई doubts हो, तो आप मुझे comment box में, बता सकते हैं, जो भी help हो पाएगा, मैं करूँगा, वीडियो की इसकी PDF आपको, ये topic जैसे amazing वाला complete हो जाएगा, आपको मैं इसका PDF आपको description box में link प्रोवाइड कर दूँगा, आप वहां से सब्सक्राइब कर दूँगा, टेक कास, थैंक यो, बाबाई, चेहिन,